नमस्कार, मैं अजय कुमार। दिल्ली की सड़कों पर एक दुखद दुर्घटना के बाद यूपीएससी की तैयारी करने वाले उम्मीदवारों का जो गुस्सा दिखाई दे रहा है, उसकी जड़ों में पूरे भारत की जर्जर होती शिक्षा व्यवस्था से पैदा होती कराह है। दुखद दुर्घटना पर बात करने से पहले थोड़ा दिल्ली में यूपीएससी की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों से जो परिदृश्य बनता है उसे समझते हैं। हर साल दिल्ली में यूपीएससी की तैयारी करने के लिए हजारों विद्यार्थी आते हैं, कई सालों तक रहते हैं। यूपीएससी यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, संघ लोक सेवा आयोग की परीक्षा पास करके आईएएस बना जाता है। आईएएस बनने का सपना लेकर के देश भर के लाखों उम्मीदवार यूपीएससी की परीक्षा देने के लिए हर साल आवेदन भरते हैं। अगर आप कभी दिल्ली जाइए तो मुखर्जी नगर, राजेंद्र नगर जैसे इलाकों में एक दिन बिता कर देखिए, वहां यूपीएससी की तैयारी करने वाले विद्यार्थी कैसे रहते हैं उसको थोड़ा समझ कर देखिए। जिनके माता-पिता अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं या जो अच्छे खासे पैसे का जुगाड़ कर पाते हैं, वह भले ही बदतर जगह पर क्यों ना रहें, मगर वह ठीक-ठाक कमरे में रहते हैं। अगर रहने की अच्छी खासी व्यवस्था है तो वह करीब 15 से बीस हजार रुपए महीने के किराए से शुरू होती है। यहां ध्यान देने वाली बात है जिस पर आप गौर कीजिएगा कि भारत की औसत आमदनी पंद्रह हजार रुपए महीने से कम है। यानी दिल्ली में जितने विद्यार्थी यूपीएससी की तैयारी करने के लिए आते हैं उनमें से बहुत कम, शायद एक या दो प्रतिशत ढंग की जगह पर रहने की व्यवस्था कर पाते हैं। नहीं तो ज़्यादातर विद्यार्थी नेहरू विहार, गांधी विहार जैसे इलाके में जिन कमरों में रहते हैं उनमें सूरज की रोशनी तक नहीं पहुंचती है। अगर लाइट ना रहे तो दिन में ही रात का एहसास होने लगता है। गर्मी में समझिए कि आप आग की भट्टी में जीवन जी रहे हैं। मकान मालिक एक ही कमरे में पलाई की दीवार लगाकर उसे दो और तीन कमरे में तब्दील कर देता है। उसका भी किराया कम से कम आठ हजार रुपये महीने से ऊपर से शुरू होता है। अगर पैसे की व्यवस्था नहीं हो पा रही है तो उसी माचिस के घर में, उसी माचिस के किराए के कंपार्टमेंट में गैस के चूल्हे पर खाना भी बनाना पड़ता है। इस तरह के नरक जैसे हालात में यूपीएससी की तैयारी करने वाले ज्यादातर विद्यार्थी दिल्ली की गलियों में रहते हैं। मगर असल सवाल यह है कि यूपीएससी की तैयारी करने के लिए लाखों विद्यार्थी दिल्ली जैसे शहर में आकर के नरक जैसे हालात में क्यों रहते हैं? क्यों लाखों विद्यार्थी अपने जीवन में का पांच से दस साल यूपीएससी की परीक्षा की तैयारी में गुजार देते हैं? ज्यादातर लोग एक रटी रटाई बात कहते हैं कि देश सेवा करने के लिए बच्चे दिल्ली में जाकर के यूपीएससी की तैयारी के लिए हाड़तोड़ मेहनत करते हैं। मगर यह बहुत ही बचकाना किस्म का तर्क है और बहुत ही बचकाना किस्म की समझ है। एक सफाई कर्मचारी भी देश की सेवा करता है, देश की सेवा में उतना ही योगदान देता है जितना कि एक डॉक्टर, इंजीनियर, पत्रकार, वकील, टीचर सब के सब देश की सेवा करते हैं और देश की सेवा में योगदान देते हैं।
देश सेवा करने का अधिकार केवल सरकारी बाबुओं को नहीं मिला है। इसे थोड़ा ऐसे समझ कर देता ये कि पिछले दस साल से भारत में नफरत का जहर बोया गया, मुसलमानों को बदनाम करने के लिए कई रैलियां निकली, बुलडोजर से घर तोड़ा दिया गया, भ्रष्टाचार केवल विपक्ष के नेताओं के घर में देखा गया। देश के कई ऐसे इलाके हैं जहां पर संविधान के मूल भावना के साथ जबरदस्त खिलवाड़ होता रहता है, जबरदस्त भ्रष्टाचार होता रहता है। चुनाव आयोग ने भाजपा का आयोग बन करके इस बार काम किया। इस तरह के तमाम उदाहरण देकर के प्रश्न पूछा जा सकता है कि इन सब जगहों पर यूपीएससी की परीक्षा पास करके अधिकारी बने लोगों की तैनाती थी, तो उन्होंने देश सेवा के लिए क्या किया? आपको दिखेगा कि ज्यादातर अधिकारियों ने देश सेवा करने की बजाय देश को बर्बाद कर लूटने का काम किया है। सोशल मीडिया, यूट्यूब पर यूपीएससी को लेकर जितने भी प्रेरक कथाएं हैं वह सब की सब परीक्षा पास करने तक सीमित हैं। अधिकारी बनने के बाद किसी ने किस तरीके से कामकाज किया है, इस पर आपको कोई कथा उपलब्ध नहीं मिलेगी। ऐसे में यूपीएससी की तैयारी करने वालों के पास ऐसी कोई प्रेरक शख्सियतों की टोली भी नहीं है जिन्हें देखकर वह कह सके कि उन्हें ऐसा बनना है। मतलब आप इस बात को समझिए कि यूपीएससी के ज्यादातर तैयारी करने वाले देश सेवा, जन कल्याण की भावना से तैयारी करने नहीं आते हैं। वह तैयारी इसीलिए करते हैं क्योंकि यूपीएससी की परीक्षा पास करने के बाद जो ताकत मिलती है वह भारत में किसी भी परीक्षा को पास करने के बाद नहीं मिल सकती है। यूपीएससी की परीक्षा पास करने के बाद जो सरकारी सुविधाएं मिलती हैं, जिस तरह की रईसी वाली नौकरी मिलती है, वह भारत के किसी भी परीक्षा को पास करने के बाद नहीं मिल सकती है। यूपीएससी की परीक्षा पास करने के बाद समाज में जो रसूख बढ़ता है वह किसी भी परीक्षा को पास करने के बाद नहीं बढ़ सकता है। इसीलिए यूपीएससी की परीक्षा उन तमाम करोड़ों बच्चों के लिए जो जायज तरीके से अपनी तंगहाली से कई कदमों आगे निकलने का सपना संजोते हैं, उनके लिए एक सपना जैसा बन जाता है। एक लाइन में आप इसे समझिए कि यूपीएससी की परीक्षा पास करने से पहले और यूपीएससी की परीक्षा पास करने के तत्काल बाद किसी के जीवन में दूसरों की नजर में जो बदलाव आता है वह बहुत बड़ा बदलाव होता है। कुछ विद्यार्थी तो बहुत कठोर यथार्थ बताते हुए कहते हैं कि भारत में अवसरों की बहुत ज्यादा कमी है। भारत के 90 प्रतिशत से पंचानवे फीसदी कामगार की महीने की आमदनी पचास हजार रुपए से कम की होती है। ऐसे में इन परिवारों के बच्चे बहुत ही तंगहाली में पलते हैं। इनके माता-पिता उनके लिए इतनी बड़ी संपत्ति नहीं छोड़ सकते हैं कि वह अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट कर पाएं या खुद का अपना बिजनेस खड़ा कर पाएं जिससे बहुत ज्यादा पैसा मिले। इसलिए इस क्रूर समाज में खुद को स्थापित करने का एक ही रास्ता बचता है कि किसी ना किसी तरीके से सरकारी नौकरी ले ली जाए। अगर आकांक्षाएं बहुत बड़ी हैं तो यूपीएससी की तैयारी की जाए।
कुछ तो यहां तक कहते हैं कि अगर आपको बहुत सारा पैसा कमाना है, आप बिजनेस नहीं कर सकते हैं, तो यूपीएससी और पीसीएस जैसी परीक्षाओं में पांच से दस साल खपा दीजिए, अधिकारी बन जाइए और पैसा कमाने के रास्ते पर निकल चलिए। इतने कम समय में इतना ज्यादा रिटर्न ज्यादातर बिजनेस नहीं दे सकते हैं जितना यूपीएससी से मिल सकता है। अब सवाल यह है कि आखिरकार यूपीएससी की तैयारी करने के लिए कोचिंग करने की क्या जरूरत है? यूपीएससी की परीक्षा के लिए दिल्ली जैसे शहर में कोचिंग की एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री कैसे खड़ी हो गई है? तो इस सवाल को थोड़ा बुनियादी तरीके से समझिए। यूपीएससी की तैयारी करने वाले किसी गंभीर विद्यार्थी से या तैयारी करवाने वाले ईमानदार शिक्षक से आप पूछेंगे कि यूपीएससी की परीक्षा पास करने के लिए किन चीजों में महारत होने की जरूरत है, तो वह आपको बताएंगे कि अगर आपने कक्षा छठवीं क्लास से लेकर के बारहवीं क्लास तक हर विषय की एनसीईआरटी किताब पढ़ी हो, उन किताबों में मौजूद बारीकियों को अच्छी तरीके से समझते हो, जज्ब कर लिया हो, उसको पचा लिया हो, रोजाना के अखबारों में मौजूद देश, दुनिया, पर्यावरण, विज्ञान, तकनीक जैसे वह तमाम विषय जिस पर एक प्रशासनिक अधिकारी की पकड़ होनी चाहिए, उस पर आपकी निगाह रखते हो, उसकी समझ रखते हो, जितना जानते हो उसे अच्छे तरीके से कॉपी में लिखना जानते हो और बोल करके बताना जानते हो, तो आप यूपीएससी की परीक्षा पास कर सकते हैं। इसके साथ जिस विषय में आपने ग्रेजुएशन किया है या किसी एक विषय में आपकी अच्छी पकड़ हो, तो आप समझिए कि आपके पास बुनियादी तौर पर यूपीएससी की परीक्षा पास करने के लिए ज्ञान का सारा भंडार मौजूद है। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि यूपीएससी की परीक्षा पास करने के लिए किसी तरह की विशिष्ट नॉलेज की, किसी तरह की स्पेशलाइज्ड नॉलेज की जरूरत नहीं होती है। यह सारे जो नॉलेज है हमारे स्कूल और कॉलेज में उपलब्ध होते हैं, लेकिन दिक्कत यह है कि यह सारे नॉलेज हमारे स्कूल और कॉलेज में उपलब्ध नहीं करवाए जाते हैं। कुछ भी ऐसा नहीं जानना होता इन परीक्षाओं में कि वह केवल कोचिंग से मिल सकता है, मगर इसके बावजूद भी यूपीएससी की परीक्षा के नाम पर हजारों करोड़ रुपए की coaching industry मौजूद है। क्यों? इसलिए मौजूद है क्योंकि भारत की शिक्षा व्यवस्था बहुत बुरी है। उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा, मध्य प्रदेश जैसे इलाके से जो यूपीएससी की तैयारी करने वाले विद्यार्थी दिल्ली जैसे शहर में आते हैं, उन इलाके में जाकर के स्कूल और कॉलेज की व्यवस्था देखिए। भारत में तो 90 प्रतिशत सरकारी और प्राइवेट स्कूल में इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, राजनीतिक शास्त्र, विज्ञान, गणित पढ़ाने वाला कोई भी ढंग का शिक्षक नहीं मिलेगा। भारत की जर्जर शिक्षा व्यवस्था की बदहाली को बताते हुए असर नाम की एक सालाना सर्वेक्षण प्रकाशित होता है, जिससे पता चलता है कि पांचवी और आठवीं क्लास के बच्चे पहले और तीसरी क्लास के मामूली सी सवाल को हल नहीं कर पा रहे हैं।
छठी से बारहवीं क्लास की एनसीईआरटी, जिसे हर यूपीएससी का तैयारी करने वाला विद्यार्थी पढ़ता है, यूपीएससी के ज्यादातर तैयारी करने वाले बच्चों ने उन किताबों को अपने स्कूल के दिनों की पढ़ाई के दौरान नहीं पढ़ा होता है। उन किताबों को यूपीएससी के दौरान ही वो बच्चे पढ़ते हैं। लाखों की फीस लेकर के कोचिंग संस्थानों में रंग बिरंगे जो नोट्स उपलब्ध करवाए जाते हैं, वह सारे नोट्स का जो आधार है वह एनसीईआरटी किताबें होती हैं। इन्हीं एनसीईआरटी किताबों को आधार बना करके यूपीएससी के कोचिंग का शिक्षक विद्यार्थियों को परीक्षा के लिए तैयार करता है। ज्यादातर ऐसे विद्यार्थी होते हैं जिन्हें लिखना तक नहीं आता है। वह लिखना भी जब यूपीएससी की परीक्षा में आते हैं, उसके लिए तैयारी करते हैं, तब जाकर के वह चंद पैराग्राफ लिखना सीख पाते हैं। कुल मिला जुलाकर समझने वाली बात यह है कि दिल्ली जैसे शहर में कोचिंग की इंडस्ट्री हजारों करोड़ रुपए की इसलिए बनी है क्योंकि भारत की शिक्षा व्यवस्था बहुत ज्यादा जर्जर है। चंद सरकारी और प्राइवेट स्कूल को छोड़ दिया जाए तो 90 प्रतिशत से ज्यादा सरकारी और प्राइवेट स्कूल और कॉलेजों में पढ़ाई के नाम पर देश की सबसे बड़ी धांधली चल रही है। शिक्षक अच्छी खासी सैलरी पाते हैं, उनमें से ज्यादातर तो पढ़ाना ही नहीं चाहते हैं, उन्हें पढ़ाना कोई अच्छा काम नहीं लगता है। ज्यादातर के पास पढ़ाने का ढंग नहीं है और जो पढ़ाना चाहते हैं उनका कहना है कि पठन पाठन और अध्यापन का माहौल नहीं है। इस तरह की शिक्षा व्यवस्था में जो यूपीएससी की परीक्षा पास करना चाहता है उसे लगता है कि दिल्ली जैसे शहर में ही आकर के किसी नामी कोचिंग संस्थान में अगर वह दाखिला ले लेगा तो वह यूपीएससी के दीवार को पार कर जाएगा। मगर रिजल्ट उठा करके देख लीजिए, 12 से 13 लाख आवेदन तकरीबन तकरीबन सालाना यूपीएससी की परीक्षा के लिए होते हैं। 1100 से 1200 उम्मीदवारों का परीक्षा में सफलता के तौर पर चयन होता है। उनमें से ज्यादातर की पढ़ाई लिखाई महंगे स्कूलों में हुई है, जहां पर ठीक ठाक पढ़ाई होती है, जहां अंग्रेजी माध्यम के पढ़े लिखे बच्चे हैं। वह उन परिवारों से आते हैं जिनकी सोशल कैपिटल बहुत मजबूत है, मतलब जिनके घर में कोई पढ़ा लिखा व्यक्ति, कोई आईएएस, कोई कलेक्टर, डॉक्टर, इंजीनियर पहले से उपलब्ध है। मतलब बिहार और उत्तर प्रदेश या किसी गांव देहात से निकल करके दिल्ली में पढ़ने वाले विद्यार्थी की यूपीएससी की परीक्षा पास करने की संभावना उस विद्यार्थी से कम है जिसने दिल्ली के किसी अच्छे स्कूल में, किसी महंगे स्कूल में पढ़ाई की है। एक लाइन में समझिए तो यूपीएससी की परीक्षा के सफल विद्यार्थियों की पारिवारिक पृष्ठभूमि का अध्ययन किया जाए तो भारत में जो ज्ञान के क्षेत्र में असमानता मौजूद है, जो खाई है, वह सबको दिखाई देने लगेगी। इस पूरे परिदृश्य में चलते हुए अब आप यह बताइए कि यूपीएससी की परीक्षा के नाम पर स्वाभाविक तौर पर जो सबसे बड़ी धांधली चल रही है, उसका असली दोषी कौन है? उसका असली दोषी कोचिंग के मालिक हैं या सरकार है? सरकार अगर तमाम क्षेत्रों में गरिमापूर्ण जीवन जीने के लिए रोजगार के अवसर पैदा करती तो यूपीएससी के लिए की जा रही मारामारी स्वाभाविक तौर पर कम हो जाती। सरकार अगर शिक्षा व्यवस्था पर ढंग से ध्यान देती, तो लाखों करोड़ रुपए की coaching industry ना खड़ी होती। अगर भारत के हर इलाके में ज्यादातर बच्चों की पहुंच गुणवत्तापूर्ण शिक्षा तक हो पाती, क्वालिटेटिव एजुकेशन तक हो पाती, तो ज्यादातर बच्चे मामूली से गाइडेंस के साथ यूपीएससी की तैयारी कर लेते। उन्हें दिल्ली जैसे शहर में आकर के लाखों रुपए खर्च करके सालों साल तैयारी करते हुए अपनी जवानी बर्बाद करने की जरूरत नहीं पड़ती। कहने का मतलब यह है कि अगर आप शिक्षा व्यवस्था को लेकर के सरकार को जिम्मेदार नहीं ठहरा रहे हैं तो आप अपने बच्चों के साथ इस पूरे समाज के भविष्य को बर्बाद कर रहे हैं। अब जो दिल्ली में हादसा हुआ है वह क्या है? आईएएस की तैयारी करने वाले तीन विद्यार्थियों की मौत इसलिए हुई क्योंकि एक प्राइवेट इंस्टीट्यूट के बेसमेंट में पानी भर गया, जहां वह कुछ विद्यार्थियों के साथ पढ़ाई कर रहे थे। पुलिस अधिकारियों के मुताबिक जिस बेसमेंट में बैठकर विद्यार्थी पढ़ाई कर रहे थे वह ग्राउंड लेवल से तकरीबन आठ फीट नीचे बना हुआ था। दिल्ली की मेयर शैली ओबराय का कहना है कि बेसमेंट में लाइब्रेरी चलाना कानून का उल्लंघन है, वायलेशन ऑफ लॉ है। एक वक्त के लिए आप भूल जाइए कि जिन तीन विद्यार्थियों की मौत हुई है वह आईएएस की तैयारी करने वाले विद्यार्थी थे। तो अब आप बताइए कि इसके लिए जिम्मेदार कौन है, दोषी कौन है? दिल्ली की शहरी संरचना का हाल यह है कि एक बारिश बरसती है और दिल्ली बाढ़ में तब्दील हो जाती है। नाले का पानी निकालने तक की व्यवस्था नहीं है। आईएएस विद्यार्थी मरे हैं तो खबर बन गया। मान लीजिए कि अगर वहीं पर कोई मजदूर मर गया होता तो क्या यह खबर बनता? दिल्ली की मलिन बस्तियों में नरक का जीवन जीते हुए आपको लाखों लोग मिल जाएंगे। मौसम जैसे जैसे बदलता है वैसे वैसे उनकी जिंदगी की परेशानियां भी अपना चेहरा बदल बदल कर उनके सामने हमला करने लगती है। इन सबका दोषी कौन है? बेसमेंट में लाइब्रेरी अगर कानून का उल्लंघन है तो ऐसा तो हो नहीं रहा था कि सब कुछ चोरी छिपे किया जा रहा था। आप दिल्ली के कई इलाके में जाकर देखिए, बेसमेंट के नीचे कई तरह के काम होते हैं, दुकानें चलती हैं, सालों साल से होते आ रहे हैं, उन्हें बंद क्यों नहीं करवाया गया? भारत के तमाम शहर और गांव की तरह दिल्ली को भी नेताओं के साथ मिलकर के यूपीएससी परीक्षा पास करने वाले सरकारी बाबू ही चलाते हैं, जो कहते हैं कि वो देश सेवा के नाम पर पे सरकारी बाबू बने हैं। क्या दिल्ली के सरकारी बाबुओं को यह सब नहीं दिखाई दिया? उन्होंने क्या किया? मतलब अगर सवाल यह है कि गुनाहगार कौन है, कोचिंग का मालिक या सरकार, तो जवाब यह होगा कि गुनाहगार सरकार है, सरकार का तंत्र है। हर स्तर पर सरकार के तंत्र के बेईमानी की वजह से coaching industry फली फूली है। अगर हम अब भी केवल कोचिंग के मालिक को जिम्मेदार ठहराएंगे तो यह ऐसा होगा जैसे हम बुराई के पेड़ पर कि उसकी जड़ पर हमला नहीं कर रहे हैं, बल्कि उसके पत्तों को काट रहे हैं। सरकार को कटघरे में खड़ा करने की बजाय कुछ लोग कोचिंग के मालिक जैसे कि vikas divaykirti जैसे लोगों को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं। इन्हें भी कटघरे में खड़ा करना चाहिए, मगर ऐसे नागरिक के तौर पर जो ये लोग इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, यह दुनिया जहान की हर विषय पर बात करते हैं, मगर सरकार के भ्रष्ट हरकतों पर कभी बात नहीं करते हैं। अगर सरकार से ये लोग सवाल पूछेंगे तो इनकी आवाज़ दूर तक जाएगी, यह बात समझ में आती है, इसलिए इनकी जिम्मेदारी बनती है कि ये सरकार से सवाल पूछें। फिर भी अगर ये नहीं पूछते हैं तो यह उनकी अंतरात्मा का मसला है, मगर सारा सवाल सरकार से होना चाहिए। जनता के वो चुने हुए प्रतिनिधि हैं, उनको अथॉरिटी मिली है, वो सरकार है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके शिक्षा मंत्री से होना चाहिए कि वह जर्जर होती शिक्षा व्यवस्था के बारे में क्यों नहीं बोलते हैं। उन्होंने पिछले 10 साल में तमाम फर्जी तरह की बातें की, मगर शिक्षा जैसे विषय पर जारी होने वाले असर जैसी रिपोर्ट पर क्यों कभी जिक्र नहीं किया। जनता को भी सोचना चाहिए कि वह वोट देते समय मंदिर पर ज्यादा सोचना चाहती है, कांवड़ यात्रा पर ज्यादा सोचना चाहती है, शाकाहार मांसाहार पर ज्यादा सोचना चाहती है या अपने बच्चों के भविष्य पर। अंत में चलते चलते इस आंकड़े से जानिए, consultancy firm Infosys global research का जो एक आंकड़ा प्रस्तुत हुआ है, जो यह बताता है कि मौजूदा वक्त में जो भारत में coaching industry की कुल रेवेन्यू है वह अंठावन हजार करोड़ रुपए तक पहुंच गया है और 2028 तक यह तकरीबन एक लाख तैंतीस हजार नौ सौ पचपन करोड़ रुपए तक पहुंच जाने का अनुमान है। शुक्रिया।